Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूं एक कलेक्टिव रीडिंग और आज मेरी इस रीडिंग का टॉपिक है THIRD PARTY SITUATION, जिसमें आज हम देखेंगे कि कौन जीतने वाला है आप दोनों में से, THIRD PARTY या फिर आप। ठीक है, ये चीज़ें आज हम देखेंगे। तो पहले मैं आपके लिए कार्ड्स निकालूंगी कि आपकी क्या सिचुएशन है इस वक्त में आपके पर्सन की नज़रों में, और दूसरी साइड निकालूंगी कि THIRD PARTY के लिए वो क्या फीलिंग्स रखते हैं, क्या सोचते हैं, वो चीज़ें निकालूंगी। उसी के बेस पर हम आउटकम निकालेंगे कि क्या फ्यूचर होगा। ठीक है, तीन सेक्शन में डिवाइड करके रीडिंग देखेंगे। गाइस, जनरल और एक कलेक्टिव रीडिंग है तो हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करे ऐसा पॉसिबल नहीं है। timeless reading होगी, जब भी आपके सामने आएगी आप इसे देख सकते हो। मैरिड और अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। THIRD PARTY आपको पता होगा गाइस आप लोगों की सिचुएशन में कौन है, गाइड कीजिए यूनिवर्स को बताइए। मेरे व्यूअर्स के लिए उनके पर्सन क्या सोच रहे हैं इस वक्त में, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। क्या फीलिंग्स है मेरे व्यूअर्स के लिए उनके पर्सन की, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। The chariot, six of cups, guide कीजिए यूनिवर्स बताइए क्या फीलिंग्स है मेरे व्यूअर्स के लिए उनके पर्सन की, गाइड कीजिए। दो कार्ड्स खुल गए, two of swords, the tower. Guide कीजिए यूनिवर्स बताइए क्या फीलिंग्स है मेरे व्यूअर्स के पर्सन की उनको लेकर इस वक्त में। Ten of wands, the sun, nine of pentacles. Guide कीजिए यूनिवर्स बताइए <clears throat> क्या फीलिंग्स हैं व्यूअर्स के पर्सन की उनको लेकर, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। Queen of cups, bottom of the deck आया है queen of pentacles, the world and four of pentacles. देखिए गाइज, यहाँ पे जो भी रीडिंग है ऑल साइन बेस्ड है, तो मैं साइन नहीं बता रही हूँ। नंबर मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए थर्टीन इंपॉर्टेंट लग रहा है, किसी ना किसी तरह से आपसे रिलेट कर सकता है। दूसरा, मुझे आप लोगों के बीच में ज्योग्राफिकली या दूरियां लग रही हैं, चाहे आप लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो या आप कंट्री या स्टेट वाइज दूरियों पे रहते हो। ठीक है, उसके अलग मुझे ये दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन और आपके बीच में जो भी रिश्ता है ना, वो एक फ्रेंडशिप से स्टार्ट हुआ था, चाहे वो फ्रेंडशिप सोशल मीडिया के थ्रू आप लोगों के बीच में हुई हो, चाहे आप कलीग्स हो, चाहे आप चाइल्डहुड फ्रेंड्स हो, चाहे मतलब आप किसी फ्रेंड के फ्रेंड हो, आप लोग एक कांटेक्ट में आए हो, डजेंट मैटर, लेकिन ओवरऑल जो रिश्ता स्टार्ट हुआ था वो एक फ्रेंडशिप से स्टार्ट हुआ था आपका, चाहे फिर आप दोनों के पेरेंट्स ही क्यों ना फ्रेंड्स हों और फिर आपका रिश्ता स्टार्ट हुआ था, ठीक है। या फिर यहाँ पे ये भी हो सकता है कि आप जो है अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए ये रीडिंग देख रहे हो, आपके बच्चे भी हो सकते हैं, यहाँ पे ये भी चांसेस हैं। आप लोगों के बीच में गाइस इस समय की सिचुएशन की बात करूँ तो टावर मूवमेंट आया हुआ है, पूरी दुनिया आप लोगों की हिली हुई है, आपकी भी प्लस आपके पर्सन की भी, दोनों ये सिचुएशन एक साथ फेस कर रहे हो। अगर आपको ये लगता है कि मेरे पर्सन इन चीज़ों से ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं हुए हैं, तो हो सकता है कम रेशो में या ज़्यादा रेशो में चीज़ों का इफ़ेक्ट पड़ा हो, लेकिन पड़ा ज़रूर है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि आपके पर्सन भी इस वक्त ना हिले हुए हैं, उन्हें भी लग रहा है कि उनकी पूरी दुनिया हिली हुई है, ठीक है। With this the ten of wands card काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल फेस कर रहे हैं। ये जो भी रिलेशनशिप के मामले में इनकी सिचुएशन चल रही है ना, उसमें ये बहुत ज़्यादा स्ट्रगल फेस कर रहे हैं। <clears throat> काफ़ी ज़्यादा बर्डन इनके ऊपर है ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है, चाहे इनकी फैमिली हो, चाहे रिलेशनशिप के मामले में हो, चाहे जो इनसे इनकी खुशियाँ इनसे रूठ गई हैं उनके मामले में हो, जो भी है हर चीज़ में ये अभी आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल फेस कर रहे हैं। With this the ten of wands card guys मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि आप लोगों के बीच में जो भी बातें हुई है ना, वो बातें आपके पर्सन ना सीने से लगाए हुए बैठे हैं with this four of pentacles card. या फिर हम THIRD PARTY की ही रीडिंग देख रहे हैं तो ऑब्वियसली वो THIRD PARTY और आपको दोनों को साथ रखना चाह रहे हैं और दोनों इनसे मैनेज नहीं हो पा रही है। इसी वजह से with this two of swords card आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो रहे हैं। और हमारा आज का सवाल भी यही है कि KISKI JEET HOGI, आपकी या आपके पर्सन उस THIRD PARTY की, जिसमें यहाँ पे आपके पर्सन बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड दिखाई दे रहे हैं। वो भी नहीं समझ पा रहे हैं कि उन्हें किस डायरेक्शन में जाना है। एक तरफ आप हो, एक तरफ वो THIRD PARTY है, दोनों नाव पे पैर रखकर चलना चाहते हैं, उनके साथ ये हो रहा है और वो दोनों चीज़ों को एक साथ मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, दोनों चीज़ों को बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए बहुत ज़्यादा बर्डन फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल फील कर रहे हैं, या दोनों में से एक को नहीं सेलेक्ट कर पा रहे हैं, एक को ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं ऊपर ऊपर से, लेकिन दिल में कोई और है। ये चीज़ें इनके साथ हो रही हैं। ओवरऑल इनकी दुनिया ना कंफ्यूजन में मुझे दिखाई दे रही है, एक क्रॉस रोड पे दिखाई दे रही है, ठीक है। आपके लिए क्या सोचते हैं? आपके लिए ये बेसिकली सोचते हैं कि आप ये हो queen of cups and queen of pentacles, जो इन्हें ना हर तरह से खुशियाँ प्रोवाइड कराते हो, इनकी केयर करते हो, इन्हें प्यार करते हो, इन्हें नर्चर्ड करते हो, इन्हें हर तरह से इन्हें अपना कंधा देते हो। जब ये परेशान होते हैं, डिप्रेशन में आते हैं ना, तो आप इनके लिए कंधा देने के लिए तैयार होते हो। वो बात और है कि ये उस कंधे के लिए आपकी तरफ नहीं आते हैं, हो सकता है ये THIRD PARTY के पास चले जाते हो, लेकिन आप ये हो, आपकी पर्सनैलिटी ये है, आप इनसे इमोशनली ज़्यादा अटैच्ड हो, ये ये जानते हैं। आप इनको बेहद प्यार करते हो, इनके बिना नहीं रह सकते हो, इन इनके प्रति आप ज़्यादा पॉजिटिव हो, बहुत सेंसिटिव हो नेचर में आप। लेकिन ये सब चीज़ें ये जानने के बावजूद ना ये ये चीज़ें ज़रूर सोचते हैं कि आप ना थोड़ा मूडी हो, प्यार देते हो तो बहुत देते हो, और जब आपको गुस्सा आता है, जब आप परेशान होते हो तो आप तुरंत नाराज़ भी हो जाते हो। इसी वजह से कहीं ना कहीं आप लोगों की सिचुएशन में कोई THIRD PARTY भी आई है जिसने अपनी स्टेबिलिटी ना स्ट्रॉन्ग बना ली, क्योंकि आपका मूडी नेचर की देख के या आपका थोड़ा गुस्सा देख कर ना आपके पर्सन आपसे थोड़ा अलग होने लगे और वो THIRD PARTY की एंट्री आपकी लाइफ में होने लगी। यहाँ पे ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। ओवरऑल ना वो अभी आपकी जो इनके साथ बिताई हुई, आपने जो इन्हें दिया है ना, केयर है, या आपने इनको जो भी अभी तक अपनी फीलिंग्स दी है ना, वो सब चीज़ें इन्हें याद आती हैं। ये बेसिकली ना आपके साथ इनके पास्ट के जो पल थे ना, वो गाइस बिल्कुल याद कर रहे हैं with this the sun and the six of cups का, जब आप खुश रहते थे, जिसमें आपके पास सारी खुशियाँ थी। एक एक होता है ना कि पर्सन काफ़ी ज़्यादा खुश रहता है, सुबह उठता है तो खुश है, रात को सो रहा है तो खुश है, तो वो खुशियाँ जो हैं वो ये मिस कर रहे हैं, वो इन्हें याद आ रही हैं इस वक्त में। द वर्ल्ड का कार्ड ये भी बता रहा है कि ये ना आपकी इन आपका इनकी लाइफ में ना होना ये चीज़ें इन्हें खल रहा है, क्योंकि इन्हें आपकी कदर भी समझ में आ रही है। इन्हें ये समझ में आ रहा है आप भले मूडी थे, आप चाहे थोड़े अग्रेसिव एनर्जी में रहते थे, लेकिन प्यार आप इनसे बेहद करते थे, आप इन्हें पूरी तरह से केयर करते थे, पैम्पर करते थे, इनकी खुशियाँ थे। आपका इनके साथ होना यानी कि इनकी लाइफ में स्टेबिलिटी होना, ये चीज़ें था, ये चीज़ें ये मिस कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ें इन्हें याद आ रही हैं। द चैरियट का कार्ड बता रहा है ये आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं, एक्शन का भी बताता है ये कार्ड। द चैरियट के कार्ड से मुझे पता चलता है कि ये ना आपकी तरफ बढ़ के अपने रिश्ते को सॉल्व करना चाहते हैं, प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, आपको अपनी तरफ लेकर आना चाहते हैं, ट्रैवल करके आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। लेकिन इन्हें कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि अब इन्होंने बहुत वक्त लगा दिया है आपको वेट कराते कराते, और अब ना आप अपने रास्ते पर निकल गए हो with this the nine of pentacles card.
आप अपनी इंडिपेंडेंसी की तरफ बढ़ गए हो, आप अपनी ग्रोथ की तरफ, अपनी सेल्फ लव की तरफ बढ़ गए हो, इन्हें ऐसा लग रहा है। ये भी हो सकता है यही चीज़ें ना इन्हें आपकी कदर समझा रही हैं, with is the world card. यही चीज़ें इन्हें ना आपकी वैल्यू समझा रही हैं, यहाँ पे ये भी चांसेस हैं। और यही चीज़ें ना इन्हें आपकी यादें भी दिला रही हैं कि आप एक ऐसे पर्सन थे जिन्हें ना पैसे से ज़्यादा, जिन्हें किसी और से ज़्यादा इनसे मोहब्बत थी, इनके लिए आप ज़्यादा डिवोटेड थे, आपके लिए कुछ और ज़्यादा मायने नहीं रखता था सिवाय इनके, सिवाय इनके साथ रहने के, सिवाय इनको खुशियाँ देने के। ये चीज़ें ना इन्हें याद आ रही हैं इस वक्त में, और यही वजह भी है यहाँ पे ये आपकी तरफ with this the chariot card बढ़ना भी चाहते हैं। अपनी पास्ट की जितनी भी कड़वाहट है, जितनी भी आप लोगों के बीच में ये जो टावर मूवमेंट आया है, ये जो कन्फ्यूज़न, ये एक क्रॉस रोड जो आया है ना, इन चीज़ों को भुलाकर ये आपकी तरफ बढ़ना भी चाहते हैं। ये चीज़ें भी मुझे दिखाई दे रही हैं। तो ओवरऑल आपकी तरफ आपके पर्सन बढ़ना चाहते हैं, मेहनत करना चाहते हैं, स्ट्रगल को ख़त्म करना चाहते हैं। ये चीज़ें तो मुझे आपके लिए इनके कार्ड्स की एनर्जीज दिखाई दे रही है। ठीक है, चलिए देखते हैं THIRD PARTY के लिए क्या सोच रहे हैं, इनकी क्या फीलिंग्स हैं। चलिए देखते हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए THIRD PARTY के लिए क्या फीलिंग्स है मेरे व्यूअर्स के पर्सन की, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। Queen of swords, knight of pentacles, guide कीजिए यूनिवर्स बताइए THIRD PARTY के लिए क्या फीलिंग्स है मेरे व्यूअर्स के पर्सन की। एस ऑफ पेंटिकल्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या फीलिंग्स हैं इनकी। किंग ऑफ पेंटिकल्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए THIRD PARTY के लिए क्या फीलिंग्स है व्यूअर्स के पर्सन की। फोर ऑफ कप्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। फाइव ऑफ कप्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए THIRD PARTY के लिए क्या फीलिंग्स हैं। The high priestess, third party के लिए क्या फीलिंग्स हैं मेरे व्यूअर्स के पर्सन की। और यहाँ पे आया है स्ट्रेंथ, ठीक है। बॉटम ऑफ द डेक आया है four of swords, five of wands और यहाँ पे आया है टेन ऑफ पेंटिकल्स। ठीक है, देखिए गाइस, मुझे यहाँ पे ये तो दिखाई दे रहा है कि THIRD PARTY जैसी है ना, आपके पर्सन उसे उसी नज़रों से देख रहे हैं। आपकी रीडिंग आपके लिए कार्ड्स निकाले तो क्वीन ऑफ कप्स और क्वीन ऑफ पेंटिकल्स आया था, और THIRD PARTY के लिए निकाले तो direct first card queen of swords आ गया। यानी कि आपके पर्सन को भी पता है कि ये जो THIRD PARTY है ना, ये बहुत चालाक है, बहुत लॉजिक्स देखती है, अपना फ़ायदा ज़्यादा देखती है, जहाँ मतलब होता है सिर्फ वहीं पे बात करती है, अदरवाइज़ बात ही नहीं करती है।
और इनको कहीं ना कहीं ये चीज़ें पता है कि ये सिर्फ और सिर्फ लॉजिक देखती है, ठीक है। और कहीं ना कहीं आपके पर्सन को ये भी पता है कि ये THIRD PARTY का अगर मतलब सीधा होता है तो ये ना किसी से भी बात करने के लिए तैयार है। ओवरऑल इसकी जो भी क्वालिटीज़ हैं इससे आपके पर्सन पूरी तरह वाकिफ़ हैं। हालांकि वो आपको कभी शो नहीं करते होंगे, उन्हें आपको हमेशा यही दिखाते होंगे कि भाई बहुत अच्छी है, बहुत, अगर आप लोगों को पता है आप लोगों की सिचुएशन में, मतलब आप दोनों एक दूसरे को जानते हो तो आपको ऑब्वियसली यही बताते होंगे कि भाई बहुत अच्छी है, बहुत बढ़िया है, मेरा बहुत ख्याल रखती है। बट इन्हें एक्चुअली में यही पता है कि THIRD PARTY तीखी तलवार है, तीखी मिर्ची है, ये चीज़ें इन्हें पता है। THIRD PARTY के बारे में ये ऐसा सोचते हैं कि ये THIRD PARTY सिर्फ और सिर्फ मेरे साथ जो है ये पैसे के लिए है। मैं एक किंग ऑफ पेंटिकल्स हूँ और ये एक क्वीन ऑफ सोर्ड्स है, इन्हें ये चीज़ें पता हैं। और अगर नहीं पता थी तो आज की डेट में तो इन्हें ये चीज़ें पता चल रही हैं कि मेरे पास अच्छा खासा पैसा है, मैं हर तरह से स्टेबल हूँ, या मेरे को पैसा कमाना आता है, मैं कहीं ना कहीं से फाइनेंशियली इसकी नीड पूरी कर रहा हूँ या कर रही हूँ। इसी वजह से ये अपने मतलब के लिए ना मेरे पीछे पड़ी हुई है, मेरा साथ दे रही है, ये चीज़ें हैं। आपके पर्सन को ये भी पता है with this the high priestess card कि ये जो THIRD PARTY है बहुत सीक्रेटली ना चीज़ें कर रही है। मतलब ये, अ, इन्हें ये पता है कि इसके दिल में कुछ चल रहा है। आपके पर्सन को भी ये चीज़ें नहीं पता चलती है कि चल क्या रहा है इसके दिल में, यानी कि ये जो भी सीक्रेट्स रखती है ना, आपने आपके पर्सन को अपना मानने के बावजूद ये नहीं बताती है, अपने दिल में रखती है। काफ़ी ज़्यादा राज हैं इसके दिल में, ये चीज़ें आपके पर्सन को भी पता है। मतलब ओवरऑल गाइज इसके काफ़ी ज़्यादा गहरे राज हैं, ये चीज़ें आपके पर्सन को इस वक्त में पता चल रही हैं और वो ना इसके साथ रहने के लिए काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ जुटा रहे हैं या फिर इसके ये सीक्रेट्स निकालने के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ जुटा रहे हैं। दोनों में से कोई भी सिचुएशन हो सकती है। मुझे मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे ये लग रहा है कि ये ना इसके राज निकालने के लिए काफ़ी स्ट्रेंथ जुटा रहे हैं। आप बोलोगे मैम कैसे, क्योंकि यहाँ पे आया है फाइव ऑफ वॉन्ड्स कार्ड, इनके बीच में काफ़ी इश्यूज चल रहे हैं, लड़ाई झगड़े काफ़ी चल रहे हैं, इनके घर में ना बिल्कुल भी शांति नहीं है, काफ़ी ज़्यादा फैमिली इश्यूज चल रहे हैं इनके बीच में। किसी भी तरह से ये फैमिली हो, एज एन पेरेंट्स भी हो सकते हैं, ठीक है, किसी भी तरह से मतलब ये अगर सपना भी हो इनका एक फैमिली में आने का, बट ये इनकी फैमिली का ये जो सपना है ना, ये सपना ही बनकर रह रहा है। इसमें सिर्फ और सिर्फ रोज़ रोज़ की लड़ाइयाँ, रोज़ रोज़ की अनबन, रोज़ रोज़ की अशांति चल रही है और उसका कारण है इस THIRD PARTY के दिल में बहुत सारे गहरे राज होना, जिनका पता आपके पर्सन लगाना चाहते हैं या इन्हें कुछ इनके ऊपर डाउट हो रहा है, कुछ भी यहाँ पे चांसेस हैं, ठीक है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रेंथ जुटा रहे हैं। आपके पार्टनर को ये तो पता चल गया ये, ये है कितनी क्लेवर कि ये मेरे साथ क्यों जुड़ी हुई है, नहीं ये चीज़ें तो समझ में आ गई हैं अच्छा खासे से, ठीक है।
उसके अलग देखिए गाइस, आपके पर्सन और इस THIRD PARTY के बीच में इस कदर लड़ाई झगड़े चल रहे हैं कि आपके पर्सन ने अभी इससे ब्रेक ले रखा है, अपने आप को हील कर रहे हैं, क्योंकि किसी बात को लेकर आपके पर्सन, इसकी किसी बात को लेकर आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा हर्ट हुए हुए हैं। इन्होंने ना इस समय पे ऐसे कर रखा है कि इसकी, इससे इतना डिटैच्ड है कि सीने से दिल भी बाहर निकाल के रख रखा है कि मेरे लिए दिल में तुम्हारे लिए कोई फीलिंग्स नहीं है, कुछ नहीं है, उस तरह से, यानी कि कांटों का महल है, सिर्फ और सिर्फ उस तरह से है THIRD PARTY के लिए। और इसके लिए ना इन्हें बहुत ज़्यादा हिम्मत जुटानी पड़ रही है, ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं, ठीक है। आपके पर्सन ना देखिए गाइस इसके साथ रहने के बावजूद परेशान हैं with this five of cups card. कितनी सैड एनर्जी आई है, कितने दुख हैं, कितना रिग्रेट हो रहा है इन्हें। और आप खुद देख सकते हो कि इनके पीछे एक कप रखा हुआ है, ठीक है, जिसमें ये पता चलता है ये प्यार को मिस कर रहे हैं, जो शायद वो क्वीन ऑफ कप्स और क्वीन पेंटिकल्स आपकी एनर्जीज में आया था, जो ये आपके लिए फील कर रहे थे ना, वही कप यहाँ पे है। तो ये बेसिकली इस THIRD PARTY के साथ रहने के बाद इन्हें बहुत दुख हो रहा है, क्योंकि इसके साथ रोज़ अशांतियाँ चल रही हैं, रोज़ लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, रोज़ अनबन चल रही है, मतलब किसी प्रकार का सुकून इसके साथ नहीं है इनको। इसीलिए आपके पर्सन ना यहाँ पर बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में मुझे दिखाई दे रहे हैं। फोर ऑफ कप्स का कार्ड मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन ना इसके साथ स्टक महसूस कर रहे हैं। ये THIRD PARTY अगर इन्हें कन्विंस करने की कोशिश करती है, इन्हें मनाने की, अपनी लाइफ में बने रहने की कोशिश करती है ना, तभी भी आपके पर्सन इसके साथ रहने के बाद रह रहे हैं। कोई वजह है इनकी रहने की, हो सकता है इनके पेरेंट्स हो, इन्हें जिम्मेदारी उठानी हो, हो सकता है इनकी फैमिली हो, फ्रेंड्स हो जिन्हें ये कुछ बहुत ज़्यादा मानते थे, तो ये इसके साथ रहने के बावजूद ना बेमन से रह रहे हैं। ये चीज़ें मुझे मेन दिखाई दे रही हैं। ये प्यार ऑफर भी करते हैं ना, लेकिन ये एक अदर अलग ही प्यार को अपने से अलग हुआ हुआ महसूस कर रहे हैं। इसका प्यार का ऑफर ना लेने की बजाय उस प्यार को देख रहे हैं ये जो पीछे छोड़कर आए हैं, यानी कि आपको। फोर ऑफ कप्स का कार्ड डेफिनेटली ये बता रहा है कि ये इस समय पे ना इसके ऑफर्स जो ये दे रही है THIRD PARTY, उसे नेगलेक्ट कर रहे हैं और उसे ये सोच रहे हैं कि वापस से इसका ऑफ़र लेने के बाद मैं अपने आप को फिर से स्टक ही महसूस करूँगा या करूँगी। ये एनर्जी इनके साथ ये ऐसा फील कर रहे हैं। तो ओवरऑल ये अपने इमोशंस को विड्रॉ कर रहे हैं। मैं अगर आपको सीधी सी बात बोलूँ, क्योंकि इन्होंने इस समय पे इसे ये दिखा रहे हैं कि मेरे सीने में तुम्हारे लिए कोई दिल नहीं है, मैं तुमसे पूरी तरह से डिटैच्ड हो चुका हूँ या हो चुकी हूँ, ये ऐसा दिखा रहे हैं, ठीक है। इस वक्त में आपके पर्सन THIRD PARTY के साथ होने के बावजूद अपनी एक न्यू बिगनिंग के रास्ते पर चलते हुए दिखाई दे रहे हैं, अपने कैरियर की तरफ चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। धीरे धीरे स्टेप ही सही, लेकिन ये बेसिकली ना कोई पेंटिकल्स को लेकर ज़्यादा काम कर रहे हैं, ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं।
और इसका कारण ये है कि इस THIRD PARTY के साथ इनका ये जो एक्सपीरियंस है ना guys, four of cups, five of cups, five of cups, five of wands, तो ये इस एक्सपीरियंस से सीख कर ना ये ये चीज़ें समझ रहे हैं कि मेरा इस समय पे अपने पेंटिकल्स पे, अपनी ग्रोथ पर काम करना ज़्यादा बेहतर होगा और ये उन्हीं की डिटेल में ज़्यादा घुसते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। आप खुद देख सकते हो THIRD PARTY के साथ आपके पर्सन की क्या एनर्जीज आई हैं। Four of cups, five of wands, five of cups, four of swords. यहाँ पे फोर और फाइव नंबर आपसे रिलेट कर सकता है, यानी कि अप्रैल और मई मंथ, ठीक है। तो THIRD PARTY के लिए आपके पर्सन की ये एनर्जीज हैं। अब देखते हैं KISKI JEET HOGI, यानी कि फ्यूचर। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए KISKI JEET होने वाली है, मेरे व्यूअर्स की या THIRD PARTY की। गाइड कीजिए, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए KISKI JEET होने वाली है, फ्यूचर बताइए। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए मेरे व्यूअर्स का फ्यूचर उनके पर्सन के साथ क्या है। गाइड कीजिए और बताइए मेरे व्यूअर्स का फ्यूचर इस उनके पर्सन के साथ क्या है, बताइए। गाइड कीजिए और बताइए। किंग ऑफ वॉन्ड्स, दो कार्ड्स खुले, nine of cups, the chariot. Viewers का क्या फ्यूचर है अपने पर्सन के साथ? द मैजिशियन, वेरी नाइस भाई, बहुत बढ़िया कार्ड्स आ गए। देखिए गाइस, ये तो रहा आपका future, king of wands, nine of cups, the chariot and the magician. अब चार कार्ड्स निकालते हैं, THIRD PARTY का क्या फ्यूचर है आपके पर्सन के साथ, ठीक है। THIRD PARTY का क्या फ्यूचर है व्यूअर्स के पर्सन के साथ? प्रिंसेस ऑफ सोर्ड्स, ये तो हमेशा सोर्ड्स की ही एनर्जी में मुझे दिखाई देती है। गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए THIRD PARTY का द हर्मिट। THIRD PARTY का क्या फ्यूचर है व्यूअर्स के पर्सन के साथ, गाइड कीजिए। फोर ऑफ पेंटिकल्स, एक कार्ड और देखते हैं। THIRD PARTY का क्या फ्यूचर है? फाइव ऑफ सोर्ड्स। देखिए गाइस, THIRD PARTY का और आपका फ्यूचर के मैंने चार चार कार्ड्स निकाले हैं, जिसमें आपका फ्यूचर आया है कि आपका आपके पर्सन के साथ स्टेबिलिटी होगी with this the nine of cups card.
आप जो भी चीज़ चाह रहे हो, जो विश आप मांग रहे हो, आप दोनों और स्पेशली आपके पर्सन इस वक्त में ना आपको मांग रहे हैं, आपको अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं, ठीक है। तो नाइन ऑफ कप्स का कार्ड बता रहा है कि आप दोनों को ना एक दूसरे का साथ मिलेगा, एक स्टेबिलिटी मिलेगी, वो भी एक सेटिस्फैक्ट्री फॉर्म में। चैरियट का कार्ड आपकी भी मैंने जब रीडिंग करी थी तभी भी आया था, यहाँ पे भी आया है, जो बता रहा है कि आपके पर्सन ना आपकी तरफ बढ़ने का ही निश्चय लेंगे, आपकी तरफ ही ये बढ़ेंगे और अपने रिश्ते पे काम भी करेंगे, ठीक है। मैजिशियन का कार्ड बता रहा है आपको लेकर जो अभी तक नेगेटिव हो रहे थे just because of this third party, वही पर्सन अब आप पर विश्वास करेंगे, वही पर्सन अब आपके लिए पॉजिटिव भी होंगे with this the magician card. आपकी तरफ बढ़ने के लिए, आपके साथ स्टेबिलिटी लेने के लिए ना ये काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज भी इकट्ठा करेंगे, काफ़ी ज़्यादा लॉजिक्स वगैरह, मतलब सब तरह से इमोशनली भी सोचेंगे, लॉजिक्स भी सोचेंगे, मतलब जो इन्हें चाहिए होगा ना रिसोर्सेज वो सब चीज़ें लेंगे, क्योंकि ये कहीं ना कहीं with this king of wands card अब आप दोनों के बीच की जो भी प्रॉब्लम्स है ना उस रिश्ते की लीड लेंगे। उस रिश्ते की जो इन्होंने अभी तक लीड नहीं ले रखी थी वो लीड लेंगे। अब अपने इस रिश्ते को नए सिरे से क्रिएट करेंगे और कहीं ना कहीं जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं ना उस प्रॉब्लम को फेस भी करेंगे। क्यों? क्योंकि वो इस रिश्ते में अब पॉजिटिव चेंज लेकर आएंगे। ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं, ठीक है। तो आपके लिए ये फ्यूचर है कि आपका आपके पर्सन के साथ स्टेबिलिटी होगी। उसके बाद है THIRD PARTY का क्या फ्यूचर है आपके पर्सन के साथ। THIRD PARTY का फ्यूचर है with this five of swords का। जैसा कि हमें आज भी देखा हमने इन लोगों के बीच में काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े चल रहे हैं। इनके लिए लड़ाई झगड़े धीरे धीरे बढ़कर बहुत ज़्यादा बड़ा रूप ले लेंगी with this five of swords card, जिसमें एक पर्सन को फाइनली ना दूसरे को छोड़कर ही जाना पड़ेगा। ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं मुझे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चीज़ें बहुत टॉप पे पहुंचने वाली हैं। इन लोगों के बीच में लड़ाई झगड़े ना एक दूसरे की सेल्फ रेस्पेक्ट पे पहुंचने वाली हैं, दो एक दूसरे का लिहाज नहीं रहेगा, ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं। Five of pentacles, sorry four of pentacles का कार्ड मुझे बता रहा है कि एक पर्सन ना अपने इमोशंस बताना ही बंद कर देगा, बिल्कुल अपने आप को ब्लॉक कर लेगा, जो मुझे आपके पर्सन की एनर्जीज दिखाई दी हैं। यानी कि एक पर्सन पूरी तरह से अपने दिल को ना लॉक कर लेगा, ब्लॉक कर लेगा। ये चीज़ें दिख रही हैं कि भाई मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई फीलिंग्स नहीं है, ये चीज़ें हैं, ठीक है। और जो इनकी गलतियां हैं जो THIRD PARTY की हैं, जैसे आपके पर्सन को कंट्रोल कर कर चलना चाहती थी, दिमाग से खेलना चाहती थी आपके पर्सन के, वो चीज़ें ना आपके पर्सन दिल में दबा लेंगे ये बातें, इन बातों को वो जकड़ कर, जकड़ कर बैठ जाएंगे और वो इसके बात ना नहीं सुनने वाले हैं। तभी इन लोगों के बीच में ये काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े with this five of swords card मुझे दिखाई दे रहे हैं। द हर्मिट का कार्ड बता रहा है कि आपके पर्सन पूरी तरह से हर्मिट मोड पर चले जाएंगे, इससे दूरियां बना लेंगे और कहीं ना कहीं इससे वो पूरी तरह से कट होते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे स्टेबिलिटी आपके साथ ही इनकी दिखाई दे रही है। तो गाइस देखो, इन कार्ड्स के अकॉर्डिंग मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, पलड़ा आपका भारी है, आपके पर्सन आपके लिए ज़्यादा डिवोटेड हैं, आपकी इन्हें कदर समझ में आ रही है, आपने जो इनके लिए कर करके रखा है ना वो चीज़ें इन्हें सब दिख रहा है आज की डेट में, और ये आपकी तरफ बढ़ेंगे ये भी दिख रहा है। और यहाँ पर जीत मुझे आपकी ही दिखाई दे रही है। मैंने हर तरह से देख लिया आपके पर्सन क्या फील कर रहे हैं आप दोनों के लिए, आप दोनों के फ्यूचर के चार चार कार्ड्स भी निकाल लिए उस तरह से भी, जिसमें स्टेबिलिटी आपकी तरफ ही मुझे दिखाई दे रही है। ठीक है, तो यहाँ पे कार्ड्स के अकॉर्डिंग मेरे व्यूअर्स की जीत होते हुए दिखाई दे रही है। रही बात गाइस देखिए समय की, तो मैं समय आपको बताऊं तो सबकी THIRD PARTY अलग है, सबकी सिचुएशन अलग है। तो यहाँ पे मुझे फोर टू फाइव वीक्स से लेकर फोर टू फाइव मंथ्स तक ये लग रहा है कि आपका फ्यूचर ना सही हो जाएगा, उसमें एक स्टेबिलिटी आ जाएगी। ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। गाइस ये थी मेरी रीडिंग। आई होप आपको आज की मेरी ये रीडिंग पसंद आई हो, आपसे रेजोनेट करी हो। अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है, आपसे रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मुझे बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा, ताकि इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, tata, bye bye.